हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने इस YouTube channel anuj gs academy में। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आज ये जो अपडेट है ये है बीएड एंट्रेंस को लेके। देखिए जो काफ़ी सारे आपके कमेंट्स आ रहे हैं कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, तो इसी वीडियो में क्लियर हो जाएगा। और देखेंगे आज का जो ये न्यूज़पेपर था उसमें क्या अपडेट आया है। बहुत सारे स्टूडेंट के मन में एक ये है कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, बार बार उनको डिस्ट्रक्शन होता है इस चीज़ से कि जो तैयारी कर रहे क्या वो फ़ायदा होगा उससे या नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे ये न्यूज़ है, इसमें देखो, इसमें फिर वही न्यूज़ है जो कि मांग उठाई जा रही है बार बार। इसमें देखो यहाँ पे कोरोना संक्रमण के दौर में राजधानी समेत प्रदेश भर के बीएड कॉलेजों में प्रवेश परीक्षा जो है इसमें कैसे लिया जाएगा। लखनऊ विश्वविद्यालय ने कॉलेज प्रशासन तक के लिए यह सवाल मुसीबत बन गया। यह अब प्रवेश परीक्षा के स्थान पर मेरिट से लिए जाने की मांग उठने लगी। तो यहाँ पे ये केवल मांग है। तो देखिए आपका ये अभी कुछ भी क्लियर नहीं हुआ कि आपका एग्ज़ाम होगा या आपका देखिए या मेरिट बेस होगा, तो ये केवल अभी मांग है ऐसी। इसके बाद देखो यहाँ पे आगे ये बताया कि इसमें चार लाख बत्तीस हज़ार इसमें अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। इसके बाद यहाँ पे आगे बताया है कि इसमें प्रवेश परीक्षा में प्रदेश के अलावा बाहर के अभ्यर्थी भी जो है लॉकडाउन और संक्रमण में यह संभव नहीं होगा कि जो है इसमें एग्ज़ाम कराया जाए। तो इसमें देखिए इसी वजह से ये मेरिट की जो है इसमें मांग कर रहे हैं, लेकिन ये अभी क्लियर नहीं है। देखो इसके बाद आगे यहाँ पे बताया है कि इसमें कोर्ट के मुताबिक जो है एक जुलाई तक इसका पूरा जो प्रोसीजर होता है, इसका आपकी काउंसलिंग से लेके काउंसलिंग हर बार एक जून से स्टार्ट होती थी, तो वो एक जुलाई तक जो उसको पूरी करनी होती थी, है ना, जो सेशन आपका स्टार्ट होता था। ये केवल मांग है। इसके बाद यहाँ पे आगे बात करते हैं कि एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा या मेरिट के आधार पे होगा। तो देखो आप खुद सोचो या मेरे अकॉर्डिंग देखो एग्ज़ाम होगा। आप देखो जो तैयारी कर रहे हैं अच्छे से वो लगातार करते रहे, वो बार बार इधर उधर की जो न्यूज़ आती है उसको देख के परेशान ना हो बिल्कुल भी। जहाँ तक देखिए मेरा मानना है कि 99% आपका ये जो है आपका ये एंट्रेंस एग्ज़ाम ज़रूर होगा। देखो यहाँ पे चल मान लेते हैं कि कोई यहाँ पे कुछ कमेंट्स आ रहे हैं कि यहाँ पे मेरिट के आधार पे होगा, तो देखो मेरिट के आधार पे क्यों नहीं होगा, देखो इसको समझना है। देखो चलिए मेरिट के आधार पे मान लेते हैं कि मेरिट के आधार पे एडमिशन दिया जाएगा। अब मेरिट जो देखी जाएगी आपकी देखी जाएगी टेंथ, आपकी ट्वेल्थ की देखी जाएगी और आपकी ग्रेजुएशन की देखी जाएगी, यानी कि तीनों के आपके मार्क्स देखे जाएंगे। इसी के आधार पे जैसे बीटीसी में एडमिशन मिलता है, मान लेते हैं इसमें भी आपका एडमिशन ऐसे ही दिया जाएगा। लेकिन अभी आप खुद सोचो कि आपकी यूनिवर्सिटी के अभी एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं हुए। देखो जो सीसीएस यूनिवर्सिटी है मुझे पता है कम से कम आपका बीए में भी अभी चार पांच ऐसे सब्जेक्ट है जिनके अभी एग्ज़ाम हुए नहीं। जब अभी एग्ज़ाम नहीं हुए तो उनका मेरिट देखो मेरिट के आधार पे कैसे उनको एडमिशन मिलेगा भाई। जब तक आपके ग्रेजुएशन के आपके कंप्लीट एग्ज़ाम नहीं हो जाते, रिजल्ट नहीं हो जाता, तब तो, तो आपका मेरिट का बनने का मतलब ही नहीं कि मेरिट कैसे बन जाएगी। तो देखो मेरिट के आधार पे बिल्कुल भी चांस नहीं है।
तो यहाँ पे आपके जो ग्रेजुएशन के आपके पेपर हो गए वो पहले कंप्लीट हो गए। जब यहाँ पे आपके जो अलग अलग सब्जेक्ट के पेपर बचे, चार पाँच पेपर है अभी, अगर चार पाँच अभी पेपर और देखिए कराए जा सकते हैं, ये जो हो गए अभी लॉकडाउन के बाद जैसी स्थिति सही होगी, तो क्या यहाँ पे आपका एक दिन के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है क्या वो नहीं हो सकता? तो ये बिल्कुल संभव है। तो आपका ये एग्ज़ाम होगा, जो अच्छे से तैयारी कर रहे हैं अपना वो लगातार करते रहे बिल्कुल। तो यहाँ पे जो आपका एडमिशन है मेरिट के आधार पे यहाँ पे ना के बराबर आपका है। देखो आपके ये पहले ग्रेजुएशन के जो आपके अभी पेपर बचे वो आपके कंप्लीट हो गए, जब वो कंप्लीट हो सकते हैं तो आपका एक दिन का जो ये एग्ज़ाम होता है बीएड एंट्रेंस का ये ज़रूर होगा। आप भी इस संदर्भ में ज़रूर कमेंट करना कि एग्ज़ाम क्यों होगा और आपका मेरिट के आधार पे क्यों नहीं होगा, तो ज़रूर आप कमेंट करना। और देखो यहाँ पे आपके जो बीटीसी के भी फॉर्म आने हैं वो बीटीसी का फॉर्म जब तक आपका नहीं आएगा, आपका जब तक आपका ये ग्रेजुएशन के कंप्लीट आपके पेपर नहीं हो जाते लगभग सभी यूनिवर्सिटियों के, क्योंकि जो बीटीसी में एडमिशन मिलता है दस हज़ार फ्री सीट है उसमें और बाकी एक लाख नब्बे हज़ार प्राइवेट सीट होती है, वो आपका टेंथ ट्वेल्थ और आपका ग्रेजुएशन के आधार पर ही उसमें एडमिशन मिलता है। सेम जो है इसमें प्रक्रिया थोड़ा अलग है, यहाँ पे आपका इंटेंस के आधार पे मिलता है। यहाँ पे मान लीजिए आपका हाई स्कूल इंटर में भले ही आपके अस्सी परसेंट हो और आपका मान लीजिए ग्रेजुएशन में आपका पचास परसेंट है, तो यहाँ पे बीएड में क्या होता है, जो तैयारी अच्छी करते हैं, भले ही आपका ग्रेजुएशन में पचास परसेंट अगर आप इंट्रेंस अच्छा करते हैं तो आपको यहाँ पे एडमिशन दिया जाता है। तो यहाँ पे बीएड में एडमिशन के लिए बहुत अच्छा एक ये इसमें प्रक्रिया है कि आपका भले ही ग्रेजुएशन में कम हो, लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो भी आपको फ्री सीट इसमें मिल जाता है।